हेलो फ्रेंड्स तो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं MSC 1st Sam Organic Chemistry का जो आपका अंसोर्ट पिपर है ठीक है Organic Chemistry के हम देखने वाले हैं very short question ठीक है ना देखिए section यह में आपके क्या है 5 आपको very short question मिलते है इस question carries two marks two marks marks का आपका परते question होता है इस वीडियो में हम यह देखने वाले हैं मैं दो या तीन question आपको इस वीडियो में करवाओंगी क्योंकि अगर मैं पांच हो करवाओंगी तो वीडियो काफी लेंदर हो जाएगी next video में मैं आपको complete करा दूंगी तो चलिए वीडियो को start करते हैं फर्स्ट आपका question क्या है discuss Conjugation आपको बताना है Conjugation होता क्या है अब two marks का question है तो आपको उसी हिसाब से लिखना है ठीक है तो चलिए देखते है Conjugation देखें मैं सी फर्स्ट है अंसोर पेपर करवा रही हूं और्गेनिक है मिस्ट क्या है वाई चोट कोर्शन है फर्स्ट कोर्शन आपके क्या है discuss Conjugation तो Conjugation होता क्या है देखें पहले तोड़ा मैं आपको सिंप्ली से बता देती हूं ठीक है अब सपोज कि यह आपकी क्या है बॉल चार यह मान लीजिए इसको मान लीजिए इसको सी और इसको डी अब एक बात बताएं यह ए और सी जो यह दोनों है यह एक दूसरी से किस पोजिशन पर यह एक इसके साथ ऐसी कोई और फोल फिर थे तो ऑब यह डंटरीब पोजिशन उसकी देखते तो जो आपकी अल्टरीटीब पोजिशन है इसको अपका कहते हो कउन्यूकेशन चेहनल इस अल्टरीटिव पोजिशन का मतलब होता है कॉन जूटरीशन अब यह जो मैं आपको एक डै और बिटर कैन भी इंद्मॉट यह डैफिनेशन ही कहती है कि दो पाई बॉंड एक सिग्मा बॉंड की बाद आते हैं ठीक है तो कॉंजुकेशन का मतरब क्या हुआ आपका अल्टरेनेटिव पॉजिशन पर एक्जाम्पल की बात करते हूं तो कॉंजुकेटिड डबल बॉंड हो क्या होते हैं सेप्लेट होते हैं सिग्मा बॉंड से हैं एक्सांपल में आगे देखें वन थ्री डाइन एक्सेलेंट एक्जैम्पल ओफ अ कंजुकेटिड शिस्टम इचकारवन इन वन थ्री डाइन और एस्पी टु हाइब्राइड एंड देरफोर हैव वन प् क्यंतिर दाइन विटेडाइन 5 सिस्टम देखें यहम बात करते हैं यह बहुत हैं अब इसमें प्लक्रोण की बीच्क कि या नहीं है तो आपको गींग बिल्कुल कियों कि दो पाइप बांड की बीच क्या राहा है अब यह तो अलब इस टैक्टक्टिर रोडी वे स्कों नहीं देखिए कि हम देखिए कि we do five- more बाश की बीच में सिगमा बोंड आता है तो हम पर क्या होता है पर कॉंजूकरी जिन होता है तो वन थरी दाइन्स में जो है conjunction का मतलब यह है कि दो डबर बोंड एक सिग्मा बोंड के सिग्मा बोंड से सब्डेटेड होगा अब यह आपका 3-5 ओक्ट डाइन है इसमें क्या है दो डबर बोंड की बिच क्या रहा है आपका एक सिग्मा बोंड आता है तो क्या है दो नंग्यूकृत्च सिग्मा सिग्म्याइर के लिगर सिग्मा बोंड एक सिग्मल बोंड ऐगा ale सिग्मा बोंड से और मैंने क्या कआए Conjugation वहाँ हो गां तो डबर बॉंड के बीच एक सिंग्मा बोंड आएक सिस्क्राट मेल मतलब यह इसमें conjunction नहीं है non-conjugated dyns वही कहलाते है तो यह आपका conjunction का question यहाँ से complete हो जाता है मैं आपको इस तरह दिखा रही हूँ तो आपको क्या करना है वीडियो को pause करके यह question आपको अपनी copy में note कर लेना है exam का unsored का repeat हो सकता है रिपीट भी नहीं हुआ तो conjunction तो पता ही होना चाहिए आपको क्या होता है तो वीडियो को pause करके आप यह अपनी copy में note करें तो आपके first question complete हो जाता है अब हम देखते हैं कि आपको second question क्या है discuss conjugation यह आपको हो चुका है next आता है आपका explain therio and erytho isomers तो आपके erytho and therio isomers है वो क्या होते है आपसे ही पूछा गया है ठीक है अच्छा question है इसके लिए आपको पता होना चाहिए diastomers क्या होते हैं तो आप किस तरह से explain करोगे और किस तरह से अपनी copy में लिखोगे मैं आपको बताती हूँ explain therio and erytho isomers क्या होते है देखे therio and erytho diastomers therio and erytho isomers है उसको समझने से पहले हमें समझना होगा यह diastomers होते क्या है ठीक है diastomers are stereoisomers which have the same configuration at one chirality center but different configuration at the other in other words diastomers are stereomers which are not mirror image of each other simple language में बता हूँ diastomers as a stereoisomers होते है जिन में क्या होता है एक काईरस center में तो same configuration होता है और दूसरा जो आपका काईरस center होता है उसपर different configuration होता है means एक काईरस center पर same configuration एंद दूसरे पर आपका different configuration होते हैं, यह हम कह सकते हैं, in other words, ठीकिना, कि एक दूसरे के mirror image नहीं होते हैं, क्योंकि अलग-अलग हो जाते हैं, diastereo में समझ आ गया है, अब हम देखते हैं, तो आपको diastereo में समझ आ गया होगा, ऐसे compound जिनमें दो decimral carbon atom, chiral carbon atom present होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, उनमें कहते हैं, diastereo mers कहलाते हैं, ठीकिना, अब देखते हैं, diastereo and diastereo are four carbon containing sugar, which have two decimilar chiral carbon atom, diastereo and diastereo four carbon containing sugar होते हैं, जिनमें क्या होते हैं, दो decimilar carbon atom present होते हैं, एक्जामपर के थुरू हम समझेगे हैं, यहाँ पे लिखा है, decimilar carbon, chiral carbon atom, तो यह क्या होता है, इसका मतलब है कि दोनों chiral carbon पर different configuration present होगा, कैसे देखिए, यह आपके क्या, यह आपके erythio के reaction है, यह भी erythio के है, और यह 3 के होगी, यह dextro, यह dextro, यह leafo, ठीक है न, यह आपकी अलग है, इधर बार यह आपकी अलग है, इह दोनों एक है mirror image in में, ठीक है न, अब देखें यहां पर क्या है दोनों OH ग्रूप पर जैन्ट है जब हमने मेरे के साइड रखें के दोनों OH ग्रूप एक साइड है ठीके ना तो एरिथ्रों में क्या होता है जो सिमिलर ग्रूप हो सेम साइड होता है देखें सिमिलर ग्रूप है और यहां पर हाइड्रोक्साइ एरितों में यह होता है कि इसमें जो similar group है हो same side होगा और त्रियों में होता है similar group different side होगा या first structure is second ये third और fourth मान लो आगे क्या लिखा है first and second first and second और third और fourth and anonsumers anonsumers क्या है ये एक दूसरे जैसे mirror image है ये इसकी mirror image है और ये इसकी mirror image है तो यह आपके anonymers है में आपको बताया है जो diastumers क्या होते हैं या इसकी mirror image नहीं होती diastumers but nonsumers होते हैं या दूसरे की mirror image होते हैं तो हम कह सकते हैं first second का mirror image है और third fourth का mirror image है अब आगे लिखा है first and third यह उब हें सेकी प्रैंड इसटोमर्स वाँ हूं आपको समझ को आपको लिख नहींगा होगा आगे आपको लिखना है कि diastomus of compounds containing to decimilar substituted chyder carbon atom जिसमें क्या होते हैं decimilar carbon atom होते हैं ठीके ना the erythio यह एक एक लाइन ओ लिक्षेस में कि जो आपके diastomus है इसको explain करने के लिए prefix का यूज़ करते है erythio the erythio diastomus is the one in which in which two like group on the chiral atom are on the same side in the fissure projection formula as in erythio definition यह है कि जो आपको क्या होगा same group same side होता है तो आपका रिथियो कराता है and therio में क्या होगा therio diastomus have two like groups on opposite side as in therios opposite side जो आपका group होगे होगे तो आपके त्रियोज कहाते हैं लेकिन मैंने आप आप सोच लोगे मैंने तो आपको diastomus बढ़ाया मैंने आपको diastomus इस लिए बताया है क्योंकि diastomus के explain करने के लिए हम यह दो prefix यूज़ करते हैं ठीक है यह डाइस्टोमस की पार्ट होते हैं इतना मैं आपको स्टार्टिंग से दिखा रही हूँ आपको वीडियो को पॉज़ करना है और यह नौट कर लेना है अप दो लाइन की definition लिखोगे तो copy चेक करने वाला भी आपको क्या marks देगा ठीक है कम से कम दो marks का sufficient होना चाहिए कि सबसे पहले आप डाइस्ट्यूमर समझा दो उसके बाद थीरियो एर्थियो की structure बना दो उसके बाद उनकी definition लिख दो अगर आपको वीडियो अच्छे लगत तो फ्रेंड्स आपको लाइक करने है और मेरे चैनल को subscribe करना और वीडियो को share भी करना है अपने फ्रेंड्स के साथ ता कि उनकी भी help हो जाए कि आज की वीडियो में मैं आपको इतना ही बताऊंगी यह दो कोशन ही ठीक है ना नेक्स चुट में मैं आपको आगे कि तीन कोशन करवा दूंगी क्योंकि वीडियो काफी लेंद्स हो जाएगी में में इतना स्पेस नहीं होता है कि मैं आपको 20 मिनट की वीडियो डाल दू इस वज़े से मेरी वेडियो दस मिनट से जाधा नहीं होती है ठीक है ना देखिए मैंने आपको फॉर्स्ट कोशन करवा तेया सैंकिंड भी थर्ड फॉर्थ फ्फ मैं आपको नेक्ट्स डूडियो में करवा दूंगी तो आप नेक्स डूडियो को बेट करना एक बार मैं वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जबू करें थैंक यू सो मच